देखो आज का जो सेशन है ये है आईबीपीएस स्पेशलिस्ट ऑफिसर चौदह फरवरी 2016 का पेपर में जो APPROXIMATION का क्वेश्चन आया था, ठीक है, हम लोग आज उस सेट को सॉल्व करेंगे। इसके बाद एक SBI PO का भी सेट है जहां बहुत ज़्यादा कंपेरेटिवली हमने जो भी अभी तक हम लोगों ने क्वेश्चन किया है अगर उसको कंपेयर करें तो उससे ज़्यादा कैलकुलेशन वहाँ करना होगा, क्योंकि उस साल क्वेश्चन भी बहुत टफ आया था, ठीक है। तो APPROXIMATION के क्वेश्चन हम लोग वहाँ भी देखेंगे और आईबीपीएस एसओ का क्वेश्चन वो यहाँ देख रहे हैं, और जितना हो सके हम लोग सॉल्व करेंगे। प-, पहला सेट ऑलरेडी हो चुका है, कितना क्वेश्चन हुआ वहाँ पे, 25 क्वेश्चन ऑलरेडी हो चुका है, और यहाँ देखते हैं कि आज के सेशन में कितना क्वेश्चन होता है। तो पहला सवाल है, इसका आंसर तो आ गया होगा आप लोग का, है ना। यहाँ पे देखो थर्टीन फोर्टी सिक्स पॉइंट नाइन, देखो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क रूट ओवर है, यानी राइट हैंड साइड में आपका जो भी, अ, कैलकुलेशन करके जो भी आने वाला है, हमें अल्टीमेटली क्या करना है, उसको स्क्वायर कर देना है, क्योंकि यहाँ से स्क्वायर रूट हटेगा तो स्क्वायर लग जाएगा। ये एक्चुअली है कितना, ये है 1347 और ये कितना ले सकते हैं 47। तो दोनों क्या हो रहा है, दोनों प्लस हो रहा है। अगर दोनों को प्लस करें तो ये कितना हो जाएगा 1399 94, ओके। तो दोनों को प्लस करते कितना हो गया 94। डिवाइड किससे करना है हम लोग को, दो जीरो है तो यहाँ क्या लग जाएगा पॉइंट 13.94। इसे हम लोग क्या कह सकते हैं अप्रोक्सीमेटली 14। और 14 में से कितना माइनस करना है हम लोग को, 7 माइनस करना है। तो 7 माइनस करेंगे तो अल्टीमेटली कितना बचेगा, 7 बचेगा, जो इस तरह से आ रहा है। रूट को यहाँ से हटाएंगे तो यहाँ क्या लग जाएगा स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा हमारा 49, ये हो जाएगा हमारा आंसर। देखो इसे कैसे करेंगे सवाल को, इसका कितना होगा स्क्वायर रूट 36। मैंने पहले भी सिखाया है स्क्वायर रूट का 1296 है, हमें इसे क्या निकालना है स्क्वायर, लास्ट में कितना है 6 है, तो इसका जो स्क्वायर रूट आएगा, स्क्वायर रूट का यूनिट प्लेस पे या तो 6 आएगा या फिर 4 आएगा, क्योंकि 6 का स्क्वायर करने से 36 होता है, 6 आता है, या 4 का स्क्वायर करने से 16, 6 आता है। अब बात रहा यहाँ पे, तो ये दोनों हट गया नंबर यहाँ से। अब उस नंबर का स्क्वायर बोलो जो या तो 12 हो या 12 से कम हो, 3 होगा, है कि नहीं। इसके बाद 3 4 जा कितना हो जाएगा यहाँ पे 12, तो यहाँ भी 12 आ रहा है और यहाँ भी क्या आ रहा है 12 आ रहा है। तो एक है 34, एक है 30, कौन सा लेंगे, क्यों ये दोनों बराबर है ना, ये दोनों क्या है हमारा बराबर है, तो ये लेंगे या ये लेंगे, तो कंफ्यूजन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो 35 का स्क्वायर क्या होता है, ये तो आसान है ना, 5 का स्क्वायर 25 और 3 को 4 से गुना कर दिया कितना हो गया 1225। तो 35 का स्क्वायर अगर 1225 है तो ये 1296 तो 1225 से ज्यादा है, है ना, 35 का ही स्क्वायर आ रहा है 1225, जिसका निकालना है वो तो 1296 है और वो 1225 से भी ज्यादा है, तो 1296 का स्क्वायर रूट तो 35 से नीचे नहीं हो सकता है ना, ऊपर ही हो सकता है, तो ऊपर में कौन है 36, ठीक है ना। इससे भी हेल्प मिलता है, कभी कंफ्यूजन हो जाए तो उसके अगल बगल का स्क्वायर निकाल लो, तुमको पता चल जाएगा। 36 और ये कितना है 9, तो 36 को किससे भाग करना है 9 से, तो कितना हो जाएगा 4। अब 4 को किससे डिवाइड, यहां भी डिवाइड है, ये कितना है 10, तो इस 4 को किससे डिवाइड करना है 10 से डिवाइड करना है, तो कितना हो जाएगा 0.4 हो जाएगा, और इसमें कितना प्लस करना है हम लोग को 39.4, तो ये दोनों मिलके अप्रोक्सीमेटली कितना हो जाएगा 40, ठीक है। पहले इससे डिवाइड कर लिए, फिर जो आया फिर इससे डिवाइड किए, जो आया उसको प्लस कर दिए। देखो क्या करेंगे इसको, यहां देखो ये कितना है 239, अप्रोक्सीमेटली ले सकते हैं 240, तो 0 0 कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, 0 कैंसिल 2 से काट सकते हैं इसको, हाफ हो जाएगा 12, और 12 और 3 कितना हो जाएगा 36, यही तो होगा क्वेश्चन मार्क। ये जो भी है डिवाइड है, यहाँ आएगा तो क्या होगा मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना। यहाँ देखो ये एक्चुअली कितना है 0.5, 0.5 का मतलब कितना होता है 50%, तो 16 का 50% 8, यानी कि 0.8, ये डिवाइड 0.8 यहाँ आएगा तो इससे क्या होगा मल्टीप्लाई हो जाएगा, 0.8 का मतलब होता है 80%। अगर 36 का 80% निकालना नहीं आता है तो 20% निकाल के हटा दो, तो कितना बचेगा 80% ही बचेगा। तो 36 का 20% मतलब डबल, लगभग 7, तो और अप्रोक्सीमेटली कितना बचेगा 30 बचेगा आसपास, क्योंकि 80 है, 300, 600, 120, तो 2 3 4 तो अप्रोक्सीमेट कर ही सकते हो, है ना। तो आंसर हो जाएगा 30। 14.99% ऑफ 4799.995 डिवाइड क्वेश्चन मार्क, यानी कि ये नीचे आएगा क्वेश्चन मार्क, फिर इधर जाएगा, और यहाँ पे जो होगा वो एक्चुअली नीचे आएगा। ये मैं बार बार बोलता हूँ, ये क्लियर कर लेना चाहिए। ये डिवाइड क्वेश्चन मार्क है, क्वेश्चन मार्क ये नीचे डिवाइड कर रहा है, नीचे है तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा इससे, और यहाँ पे जो आएगा वो अल्टीमेटली यहाँ आ जाएगा, क्वेश्चन मार्क यहाँ आ जाएगा। यस, इसका आंसर कितना होगा 5। Very good.
टू कहाँ से आ गया? टू तो ऑप्शन में ही नहीं है। पाँच है, पच्चीस, पचास, सौ है, एक डेढ़ सौ है, आंसर पाँच होगा। ओके, जरा देखिए तो यहाँ पे इसे कितना लेंगे हम लोग? पंद्रह परसेंट, और ये तो पता ही है कितना ये फोर थाउजेंड एट हंड्रेड, सही है ना। ये फिफ्टीन को डबल कर देते हैं तो कितना हो जाएगा? थर्टी परसेंट ऑफ, है ना। और इसे क्या करते हैं, हाफ कर देंगे, चौबीस सौ हो जाएगा। तब तो आसान हो गया ना। थ्री को चौबीस से गुना करना है, सात सौ बीस, क्योंकि ये परसेंट दो जीरो हट गया, ये जीरो यहाँ आके बैठ गया, है ना। अब बताओ ये क्वेश्चन मार्क तो नीचे आएगा इसके, और फिर ये इससे मल्टीप्लाई होगा, और इधर जो आएगा वो इसको डिवाइड करेगा। तो डायरेक्ट वही करते हैं, यहाँ क्वेश्चन मार्क लिख देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो होगा वो कहाँ आएगा, यहाँ आ जाएगा। देखो स्क्वायर भी है, एक सौ सत्तर परसेंट निकालना है इसका, है कि नहीं? कैसे निकालेंगे जरा देखो। पहले निकालते हैं एक, एक सौ परसेंट, तो एक सौ परसेंट का मतलब है सेवन पॉइंट वन तो खुद ही होगा, ठीक है, प्लस अब कितना निकालना है, seventy percent, seventy percent seven seven जा फोर्टी नाइन, ये हुआ। इन दोनों को अगर मैं प्लस करता हूं तो अप्रोक्सीमेटली कितना हो जाएगा, बारह, और बारह क्या है यहाँ पे, स्क्वायर, तो बारह का स्क्वायर यहाँ पे आएगा, यानी कि कितने बारह है, दो बारह है, एक बारह से काटोगे तो ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू जीरो, एक से काटोगे तो कितना हो जाएगा, फाइव, आंसर हो गया फाइव। देखो ये क्वेश्चन कैसे होगा, ये टिपिकल एक सर्ड्स का क्वेश्चन है, सर्ड्स एंड इंडाइसेस का सवाल है। ये कितना है थर्टी टू, इसे क्या लिख सकते हैं, टू का पावर फाइव। हम समझाने के लिए भी थोड़ा सा एलाबोरेट कर रहे हैं, अदरवाइज टू का पावर कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ये, ये कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, इंटू पाँच सौ बारह एक्चुअली क्या होता है, पाँच सौ बारह होता है एट का क्यूब, और बाहर क्या है वन बाई थ्री, तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, और एट क्या होता है, टू का क्यूब, पाँच सौ बारह होता है एट का cube, cube cube cancel, eight क्या होता है टू का क्यूब इंटू ये कितना है थर्टी फोर, है ना, थर्टी फोर को लिख सकते हैं टू इंटू सेवनटीन, बाहर क्या है स्क्वायर, डिवाइड है ना, नीचे आएगा कितना है टू का पावर नाइन है, और ये कितना है सिक्सटीन पॉइंट नाइन सेवन यानी कि सेवनटीन का स्क्वायर। ओके, अब देखो टू इंटू सेवनटीन का स्क्वायर मतलब टू का भी स्क्वायर है सेवनटीन का भी स्क्वायर है, ब्रैकेट के अंदर जो भी है सबका स्क्वायर है, तो सेवनटीन का स्क्वायर तो कट गया, बचा क्या है टू का स्क्वायर, ठीक है। अब ये सीधा सवाल है, बेस ये सब, ये टू क्या है बेस है, सबका बेस सेम है, जो अगर बेस सेम हो, बेस अगर सेम होता है a to the power m into a to the power n, ठीक है, तो बेस सेम है और मल्टीप्लाई हो रहा है तो पावर क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, और a to the power m divided a to the power n, base same है, पावर अब कुछ भी हो लेकिन डिवाइड हो रहा है ना, बेस सेम है, डिवाइड पावर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो पहले इंटू वाला है ना, कितना होगा देखो, ये ऊपर है दस, ये कितना है तीन, ये कितना है दो, ये डिवाइड हो रहा है तो क्या होगा, माइनस कितना होगा छः। ये पेन पेपर का सवाल नहीं है, क्वेश्चन मार्क नहीं होगा ना वहां पे। ओ हाँ, टू का पावर है, सॉरी, क्वेश्चन करेक्ट कर देते हैं। ये क्या हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क है ना, और ये सब भी क्या है, टू का पावर भी है, ठीक है। तो ये हो जाएगा तुम्हारा आंसर। तो टू का पावर कितना आया, सिक्स आया, ठीक है, कर देते हैं यहाँ पे टू का पावर सिक्स आया, इधर में टू का पावर क्वेश्चन मार्क, तो बेस सेम है तो पावर भी सेम हो जाएगा, question mark is equal to six. देखो पहला पार्ट तो है इसका प्लस और माइनस का, ये जो 48.94 है ये 49 है और ये जो है 129 है, ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत है नहीं। अब देखो आगे 49 में से क्या करो, 29 यहां से हटा दिए तो 100 बचा, यहां भी, भी कितना बाकी है 20, 20 यहां से हटा दो तो कितना हो गया 472, 472 प्लस 100 कितना हो जाएगा 572, और यहां कितना है 12, ये कहां जाएगा नीचे, इधर क्या बच जाएगा ये, ठीक है। इससे क्या करो, 4 से काट दो, फोर थ्री जा ट्वेल्व, क्या ना फोर फोर वन जा फोर फोर सिक्सटीन, फोर थ्री ट्वेल्व, यानी कितना आया one forty three by three, कितना हो जाएगा ये थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, टू बाई थ्री, ये आ रहा है। तो question mark is equal to क्या होगा, इसका स्क्वायर। अब 47 इंटीजर टू बाई थ्री का स्क्वायर निकालना है, निकालने के लिए तो पहले ही सॉल्व, ये तो मैंने जस्ट तुमको समझाने के लिए इतना कुछ किया, ये वाला पूरा पार्ट, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप इसे कितना मिनिमाइज कर सकते हो, रिड्यूस कर सकते हो, शॉर्ट कर सकते हो, ठीक है। इसे हम लोग, मैं तुमको एलाबोरेट कर देता हूँ, ठीक है। बेसिक में जब मैंने स्क्वायर करवाया था मैंने बताया था, जैसे कि A square plus two A B plus B का होल स्क्वायर। देखो ऊपर में कम है नीचे बड़ा है, तो इसका कितना भी स्क्वायर करो वन से कम ही आएगा, तो ये नेग्लिजेंट है। टू बाई थ्री मैंने किया पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स इसका कित-, कितना आएगा, ज़्यादा कुछ ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं, ठीक है। अभी देखो 47 का स्क्वायर कैसे निकालते हैं, टू डिजिट का नंबर का स्क्वायर कैसे निकालते हैं, ये ए है और ये बी है, तो सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, तो नाइन लिख दिए। ये ए स्क्वायर है, ये ए, ये बी, ए स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, कितना बचा फोर। अब two A B, two A B, now two four जा एट, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स। अब तुम लोग सर टू सेवन जा क्यों नहीं किए, तो टू सेवन जा फोर्टीन होता है, फिर फोर्टीन इंटू फोर करना पड़ेगा। तो मैंने टू फोर जा एट किया, एट सेवन जा fifty six plus four, sixty का जीरो हाथ में सिक्स, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्सटीन और six forty, twenty two, two two zero nine. अब यहां देखो ये तीनों मल्टीप्लाई हो रहा है। अब तीनों मल्टीप्लाई करने का भी तरीका है। यहां देखो दो है, यहां दो बाई तीन है, तो टू टू जा फोर, कितना हो जाएगा four by three, four by four by three का मतलब होता है वन इंटेजर वन बाई थ्री, भाग करेंगे तो इस वन का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट और ये है वन थर्ड, है ना। यानी इसे ऐसे लिख सकते हैं forty seven into one integer one by three. तो देखो मैं एलाबोरेट कर दे रहा हूं, वन का मतलब हंड्रेड परसेंट यानी कि फोर्टी सेवन प्लस वन थर्ड, अगर ये अड़तालीस होता सोलह होता तो ऑलमोस्ट सिक्सटीन है ना। तीनों को जोड़ दो, यहाँ पे कितना हो जाएगा टू टू सेवन टू या सेवन थ्री, यानी किसके आसपास है बाईस सौ पचपन। ये सारा आपको मन में करना पड़ेगा। कोई दिक्कत है क्या आप बोलो? आपका एग्जाम में पेपर अगर डिफिकल्ट आता है तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं, आपको थोड़ा सा पेन पेपर चलाना ही पड़ेगा ना, थोड़ा विजुअलाइजेशन, थोड़ा पेन पेपर आपको यूज करना ही पड़ेगा, सब कुछ तो बैठे बैठे नहीं हो जाएगा, है ना। दिक्कत यहाँ पे है, और इसको अगर आपने प्रैक्टिस किया है तो आपको ये नहीं करना होगा, क्योंकि देखो टू डिजिट का थ्री डिजिट का स्क्वायर मैंने निकालना सिखाया है, यहाँ पे फोर्टी सेवन का स्क्वायर निकालना है, कितना होगा टू टू जीरो नाइन। और मैंने आपको क्या बोला था कि एक से पचास तक का स्क्वायर आपको याद याद होना चाहिए। आप याद नहीं करोगे तो करो ये पूरा, यही यही तो है ना एक सीधा सीधा एग्जाम्पल कि अगर आप याद नहीं करते हो या अगर आपको विद इन सेकेंड्स अगर आपको निकालने नहीं आता तो आप पूरा करो, आपका टाइम वेस्टेज होगा, बनेगा सही बनेगा, पर आपका टाइम वेस्टेज होगा। अगर ये अफोर्ड कर सकते हो देन गो, ठीक है। और ये वाला अगर तुम्हें तीनों को मल्टीप्लाई कर दिया तो टाइम लगेगा, अदरवाइज टू टू ज़ा फोर, फोर बाई थ्री, थ्री से भाग करेंगे तो वन आएगा, वन बाई थ्री बचेगा। इस वन का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट, फोर्टी सेवन का हंड्रेड परसेंट फोर्टी सेवन ही होगा, और फोर्टी सेवन का फिर फोर्टी सेवन में कितना बचा वन थर्ड, तो फोर्टी एट होता तो फोर्टी एट का वन थर्ड तीन हिस्सा सोलह होता, सोलह तीन अड़तालीस, तो अप्रोक्सीमेटली कितना सोलह लिए, forty seven plus sixteen sixty three होता है, sixty three plus nine seventy two होता है, बाईस सौ बहत्तर, अप्रोक्सीमेटली बाईस सौ पचपन के आसपास है, ठीक है।
क्वेश्चन कैलकुलेटिव होगा कि नहीं होगा वो आपके अप्रोच पे, आपके डिसीजन पे डिपेंड करता है, ठीक है। क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिए जाएंगे, आप ना, आपका प्रैक्टिस कितना इंटेंस है, कितना डेडिकेशन के साथ आपने पढ़ाई किया है, आपने कैलकुलेशन को सीखा है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कैलकुलेशन करना है कि नहीं करना है। अगर क्वेश्चन डिफिकल्ट लेवल का है, मॉडरेट के ऊपर लेवल का है, तो कैलकुलेशन करना होगा। उसमें भी डिपेंड करता है कि किसे ज़्यादा करना होगा, किसे कम करना होगा ना। उसमें भी रिस्क है कि सही आंसर आएगा कि नहीं आएगा। अप्रोक्सीमेट है, अप्रोक्सीमेट में आपको थोड़ा सा शातिर होना पड़ेगा, चालाक होना पड़ेगा। अब क्योंकि आपको एक ऐसे स्टेज पे पहुंचना ही होगा जहां हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ही नहीं, सिर्फ देख के बताएंगे हाँ ऐसा ऐसा, ये इतना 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 होगा, इसका आंसर ये इसके आसपास होगा। आपको ऑप्शन में मिल जाएगा, ऑप्शन देखो, है ना। अब देखो बात यह है कि यह डिवाइड है और यह है कितना, 200। ये 200 कहाँ आएगा, मैं लिख देता हूं 4628 प्लस 7849 लिखा मैंने, 200 कहाँ आएगा नीचे, ठीक है, कुछ भी नहीं है। ये एक्चुअली कितना है, 5 है, इसका कुछ नहीं करना, ये इसका फैसला करो, 5 से मल्टीप्लाई कर दो। अब जरा देखो यहां प्लस है या माइनस भी हो सकता था, इंटू तो नहीं है, तो यहां प्लस है, नीचे 200 है, तो 200 किसके नीचे है एक्चुअली में, दोनों के नीचे है, इसके नीचे भी 200 है, इसके नीचे भी 200 है। बात समझ में आ रहे हो? तो अगर दोनों के नीचे 200 है, दो जीरो है ना, पहले इस दो जीरो का हिसाब करते हैं, ठीक है। देखो दो जीरो मैंने यहां पॉइंट लग जाएगा, मानते हो, और यहां भी पॉइंट लग जाएगा। अब बचा क्या, दो, दो से इसे भाग करो ये हो जाएगा 23, और दो से इसे भाग करो कितना हो जाएगा 39, और दोनों को जोड़ेंगे तो 62 होगा, और 62 को किससे गुना करेंगे, 5 से, तो हो जाएगा 310, जो अप्रोक्सीमेटली कितना है 312। डेसिमल के बाद को तो 2 से भाग करें क्या करेंगे, फिर फायदा नहीं है। देखो आसान है, बिना पेन पेपर का सवाल है। आ, ये तो छोड़ दो, कुछ नहीं है, इसको हटाओ यहां से, है ना। ऑप्शन देखो ना हजारों में है, तो पॉइंट क्या करेंगे, 4 8 का अचार बनाएंगे। इसको एक काम करते हैं, 8 दे देते हैं, हाँ तो ये कितना बन गया, 29,000। यहां दिए हो तो इसको भी दे दो, कितना देंगे, 6 देना है, ज्यादा मत दो। 8 दिए थोड़े, हम 8 ले, सिंप्लीफिकेशन थोड़े कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, APPROXIMATION. 6 देने से मेरा काम बन जाए तो हम 8 क्यों दें, हमको हजारों का डिफरेंस है, 2 4 का क्या करेंगे, ठीक है। तो ये, ये, ये कितना बन जाएगा, 500, पाँच सौ पाँच सौ कैंसिल, और ये उनतीस और ये बारह, ये दोनों मिले कितना हो जाएगा? इकचालीस हजार। और ये कहाँ के लेस होगा? यहां, तो कितना बचेगा? थर्टी सेवन थाउजेंड प्लस क्या बैठ जाएगा साथ में? टू फोर्टी सिक्स, तो thirty seven thousand two forty six. Answer क्या होगा इसका? यस, क्या होगा आंसर इसका? सेवन थाउजेंड। कुछ लोग हैं आप लोग जो धीरे धीरे पकड़ पकड़ ले रहे हैं कि APPROXIMATION कैसा हो रहा है। उसी स्टेज पे मैं आपको हर एक को मैं ले जाना चाहता हूँ, एक दो को ले जाने से मेरा उद्देश्य नहीं है। पढ़ा सबको रहा हूं ना, देख के पूरा दिमाग में तुम्हारा कैलकुलेशन चल रहा है, है ना, फटाक से आंसर बोल दिया। मतलब सात हजार कैसे आया तुम शायद एक्सप्लेन ना कर पाओ, लेकिन तुमको अंदर पता है कि सात हजार कैसे आया। भले तुम सामने वालों को बता ना पाओ वो अलग बात है, पर तुमको पता है कि सात हजार ही आएगा। ये इंस्टिंक्ट जो है ना, ये आना है, बस काफी है एग्जाम पास होने के लिए। करें इसको। अब देखो यहां पे थोड़ा सा आपको केयरफुल रहना होगा। क्यों केयरफुल? यहां पे क्या है? डिवाइड, और यहां क्या है? और ये फर्स्ट होता है, उसके बाद क्या होगा? ये होगा, क्योंकि बॉडमास का नियम है ना, division then multiplication. Got the point? Now मैं सॉल्व करता हूं, जरा देखो। ये तो है वन फोर्टी थ्री और ये कहां आएगा? नीचे। थोड़ा मुझे बताओ, मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूं तुमसे, तुम्हें एग्जाम में एक्चुअली करना क्या है, तुमको इमेजिनेशन करना कैसे करना है, देखो जरा ध्यान से। वन फोर्टी थ्री का टेबल किसी पागल को ही आएगा, उसके अलावा धरती पे किसी को पॉसिबल नहीं है। बाकी लोग इंसान की तरह ही काम करते हैं, तो इंसान को इंसान की तरह ही काम करना चाहिए। कैसे काटेंगे भाई बताओ, जबरदस्ती है। एक सौ वन फोर्टी थ्री है ना, वन फोर्टी थ्री अगर है, अगर मैं one forty three into two करूं, इंटू क्या करूं, अगर इंटू टू करूं तो कितना होगा? टू एटी सिक्स, इसका डबल। और अगर दो सौ से गुना करूं तो दो जीरो यहां आ जाएगा। तो मैं अब कहना क्या चाहता हूं जरा देखो, अगर मैं वन फोर्टी थ्री से इसको टू, टू हंड्रेड टाइम से काटता तो दो, दो लाख छियासी हजार रुपये, अट्ठाईस हजार छह सौ होता। लेकिन क्या ये अट्ठाईस छह सौ है? कम है। दो सौ से कटा नहीं कटा, कितना कम है? अट्ठाईस हजार छह सौ, अट्ठाईस हजार चार सौ छब्बीस, कितना कम है रे? एक सौ सेवेंटी फोर बाई कितना होगा? वन फोर्टी थ्री। दो सौ से नहीं कटा, कितना कम है? वन सेवेंटी फोर कम है। वो किससे भाग होगा अभी? वन फोर्टी थ्री से। ये बंदा किससे मल्टीप्लाई होगा? अट्ठाईस से। जो होगा उसमें ये क्या हो जाएगा? ऐड हो जाएगा।
अब देखो ये पहले 28 का हम लोग काम कर देते हैं, 28 का डबल 5600 है कि नहीं, हो गया। अब इसे काटना है तो ये दो से तो कम है ना, अगर यहाँ 286 होता तो दो से काट देते, लेकिन पहले वन से काटो तो 143 बचा कितना ये बताओ, 74 है 43 है, 143 वन जा 143, तो बचा कितना, हाँ 31, और यहाँ कितना है 43, तो कितना बार से जाएगा, पॉइंट पॉइंट
Approx two point point two five
माने 1.2 क्या ले सकते हैं, हाँ अप्रोक्सीमेटली कितना होगा 1.2। अच्छा अभी ये 28 किससे किससे गुना होगा, इससे, ये माइनस है ना, तो वन का मतलब क्या होता है 100%, तो 28 का 28 ले लिए, और 20 20 परसेंट यानी छप्पन छः पकड़ लो, छः, और यहाँ कितना है 1420, तो 5600 यहाँ पे है, यहाँ कितना है 34, ठीक है, तो 5600 और 1420 कितना हो जाएगा seven thousand, seven thousand twenty, और कितना माइनस करना है 34, तो तुम गए इसको माइनस करने के लिए, कितना आएगा लगभग
छह हजार नौ सौ छियासी।
6986, यानी अप्रोक्सीमेटली कितना बोलेंगे 7000। तो हमारा कहने का मतलब है, मैं तुमको ये बता रहा हूं कि अगर तुम इसको सिंप्लीफिकेशन अगर होता और तुम्हें एग्जैक्ट आंसर निकालना है तो हम इतना काम करते, हम इतना करते, लेकिन क्या हमको सिंप्लीफिकेशन निकालना है? नहीं निकालना। हमारा ऑप्शन देखो 6700, 900, 200 का फर्क है, यहाँ पे 7000, 100 का फर्क है, 300, 300 का फर्क है, और यहाँ पे तो 800 का फर्क है, यानी 100, 150, 200, 300 का फर्क है, है ना। हम यहाँ पे 7020 में से 34 को माइनस करके क्या करेंगे, क्या 100 का डिफरेंस आ रहा है, 14 का डिफरेंस आ रहा है, यहाँ 34 यहाँ 20, 34 रुपया पाएगा, 20 रुपया दे दो, कितना पाएगा 14 रुपया। यहाँ पे 100, 150, 200 का डिफरेंस है, तुम 14 रुपया लेके बैठा है। ये अगर तुम एग्जाम में सोच रहा है यानी कि तुम टाइम वेस्टेज कर रहा है, इसलिए मैंने किया इतना, वरना यही बोलता कि आंसर कितना है। 5600, 1420 कितना हो गया 7020, सीधा बोल दो 7000। क्यों? तुमने तुमने ऑप्शन देख लिया था, तुमको पता है 100 से लेके 800 का डिफरेंस है, और ये 34 कोई ज्यादा डिफरेंस पैदा नहीं करेगा, तो हमारा आंसर कितना होगा 7000 होगा। ये आपको एग्जाम में करना होगा, यहां तक आपको पहुंचना होगा।
आपका जो इंस्टिंक्ट है वो आपको बता देगा कि आपको क्या अवॉइड करना है। तो ये कोई ज्यादा मायने नहीं रखता है 34। अगर हाँ डिफरेंस अगर मान लो 30 का होता, 20 का होता, 10 का होता, 50 का भी होता, तब थोड़ा हम सोचते, पर मिनिमम डिफरेंस जो है वो कितना का है, 100 का है, उनहत्तर सौ, सात हजार, एक सौ का डिफरेंस है। 34 ले क्या करें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
Eight hundred forty.
840 no,
Sir, eight hundred seventy.
Yes answer होगा 870। लेकिन तुम पहले गलत बोला आंसर, एग्जाम में रिटेक करने का मौका नहीं मिलेगा। तुम्हें 840 निकला तो तुम 840 मार के निकल जाएगा आगे, उस हिसाब से तुम्हारा गलत हो गया, नेगेटिव हो गया, तुम्हारा 0.25 मार्क्स कटेगा और एक गलत होगा वो वाला, क्योंकि देखो तुम जो आंसर निकाला वो है, तो तुम नहीं सोचेगा ना आगे, तुम थोड़े चेक करेगा कि और कोई आंसर तो नहीं होगा, उतना टाइम कहाँ है एग्जाम में। This is the risk of exam, psychological effect पड़ता है। अच्छा इसे कैसे करेंगे जरा देखो तो, यहाँ पे ये डिवाइड है ना, तो पहले तो डिवाइड करना पड़ेगा, हम तो ऑफ पहले नहीं कर सकते। ये है कितना 12.89 यानी कि 13 है ना, और 13 से ये कटेगा 7 से, तेरह सत्ते इक्यानबे, 91। ये क्या है परसेंटेज, मतलब क्या लग जाएगा 4.89। 4.89 का मतलब होता है 5, ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, दोनों का मतलब होता है 35, और 35 में क्या ऐड करना है, ये 834, अप्रोक्सीमेटली 870। आया सबका आंसर? फटाफट आना चाहिए ये आंसर तो। देखो तो ये, ये है 24%, इधर लफड़ा है, इसे ले लेते हैं 25 माइनस 1, और ये है 834.4, कितना लेंगे इसको 830, 835 लेगा तो फंस जाओगे, क्योंकि अगर तुमको 25% निकालना है 1/4, तो काटने के लिए भी इवन नंबर होना चाहिए, तो 836 रखो ना इसको। 25% का मतलब होता है 1/4, 1/4 का मतलब होता है हाफ का हाफ, तो बताओ 36 का हाफ होता है 18, 18 का हाफ होता है 9, और 800 का 400, 400 का 200 हुआ। कितना माइनस कर देना है 1%, तो ये 100% है, ये 10% है और ये 1% है, 8.36, तो 9 माइनस कर दो क्योंकि 9 है, तो कितना बचा 200, और प्लस करना है। देखो ये 39 और 79 दे दो यहां से, तो 50 बचा, दो, दो सौ, दो सौ दे दो, 0 बचा, एक दे दो 6000 बचा, इसे यहां आके प्लस कर दो, यस 2,31,000। 23100 को था, 231000।
बताओ कैसे निकाला?
Seven eight three zero into thirty minus
एक minute, seven eight three zero into thirty किया, ये गुना किया
thirty ना हाँ हाँ
तो इतना आया। उसके बाद बोलो,
माइनस वन थाउजेंड
अच्छा वो वाला माइनस होगा ना प्लस होगा,
ओ सॉरी सॉरी हाँ plus one thousand
प्लस वन थाउजेंड तो हो गया दो लाख पैंतीस हजार नौ सौ, तो ये भी खत्म। उसके बाद ये कितना है, फाइव percent,
minus one by one by twenty into two eight nine three तो
ये कितना आया है,
five percent five percent means one by twenty
हाँ
into two eight nine three.
अच्छा फाइव परसेंट के लिए है वन बाई ट्वेंटी, क्यों? ये हंड्रेड परसेंट है ना, तो ये टेन परसेंट हुआ, ये टेन परसेंट हुआ, दो सौ नब्बे, दो सौ नब्बे का हाफ एक सौ पैंतालीस, इससे लेस करेंगे, यही तो। आ लेस करके क्या कर, कौन सा गड्ढा खोद दोगे? ये कितना है, तीन लाख पैंतीस हजार, वही तो दो, वही तो कह रहे हैं, हाँ दो लाख पैंतीस हजार। तुम देखो तो दो लाख है, दो लाख पंद्रह है, दो लाख इकतीस है, दो लाख छियालीस है, दो लाख इकसठ है, तुमको लगता है इसे कुछ करना है? इतने आंसर आ गया। तो अब दो पैंतीस के आसपास कौन है, दो पैंतीस के आसपास कौन है, दो इकतीस। तो मेरे कहने का मतलब ये है, ठीक ही किया है आंसर श्रेया ने, लेकिन ये इसका कोई फंक्शन ही नहीं है। ये क्या करेगा, खाली प्लस होगा, यानी खाली क्या करना था ये वाला। और वो भी तुमने क्या किया है, तुमने यहां बढ़ाया एक, इसको भी तुमने बढ़ा दिया, तुमने दोनों को इंक्रीज किया है। अगर ये ऑप्शन क्लोज होता ना, दो इकतीस, दो इकतीस पचास, दो बत्तीस, दो ब-, तब तो तुम मुश्किलें पड़ जाता है। एक बढ़ाओ एक घटाओ, बात समझ में आ रहा है? बाकी लोग भी ट्राई कीजिए एक बार। आया? ये बहुत कैलकुलेटिव करना है, कैलकुलेशन है। और जो जहां ज्यादा कैलकुलेशन होता है ना, जहां पे मतलब डिफिकल्ट लेवल का सवाल, बाप रे इतना करना पड़ रहा है, वहीं पे तुम्हारा कान खड़ा हो जाना चाहिए कि यहां बिल्कुल भी कैलकुलेशन नहीं करना है।
ठीक है, इसे केवल देख के जितना हो सके निकाल दो। ठीक है, अब कैसे, देखो मैं बताता हूं कैसे। इस क्वेश्चन को देख के आंसर बोल दो कम से कम। ये थोड़ा सा मैं प्रो लेवल का बात बोल रहा हूं, जैसे मैक्स प्रो, आईफोन प्रो होता है ना, सबका प्रो लेवल। ये एक हजार प्लस करना है, क्या क्या एक हजार या ये अढ़ाई लाख दो लाख छियालीस का ये डिफरेंस है यहाँ पे, यहाँ एक हजार क्या करेंगे उसका, ठीक है, एक हजार जोड़ना है। मैं वाला प्रो लेवल का बात करना है और मुझे एग्जाम में इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, और ये थोड़ा कैलकुलेशन SBI का लेवल का सम है। ये कितना है, थर्टी, ये थर्टी है, और इसको तीन गुना करना है, गलत तो नहीं बोल रहा हूं, तीन गुना करना है। अगर ये सात हजार होता तो तीन सत्ते इक्कीस, दो लाख दस, ठीक है। फिर ये आठ सौ है तो तीन अठे चौबीस, कितना जाएगा रे, चौबीस हजार, कितना हो गया, दो चौंतीस, और यहां मान लो एक सौ और है ना, एक हजार और, एक सौ, एक हजार, कितना हो गया, दो पैंतीस। मैं होता तो सर ये भी नहीं करता, ये चीज तो यही बोल देता कि इसका आंसर कितना होगा, इसके आसपास होगा। हमें क्या जरूरत है कैलकुलेशन किसी को दिखाने का? मेरा बात अभी भी नहीं समझा तुम लोग ना क्या बोलना चाह रहे हैं हम। हमने कहा इसको सॉल्व नहीं करना है, लेकिन फिर भी करना है बिना कैलकुलेशन का, क्योंकि इसको सॉल्व करने जाओगे दिखाने के लिए तो इसे सॉल्व करने में दो से तीन मिनट लगेगा। तो हमें क्या करना है, ऑप्शन देखना है। देखो इन दोनों के बीच पंद्रह हजार का डिफरेंस है, मानते हो? इन दोनों के बीच सोलह हजार का डिफरेंस है, इन दोनों के बीच पंद्रह हजार का डिफरेंस है, और इन दोनों के बीच पंद्रह हजार का डिफरेंस है। पंद्रह से सोलह हजार का डिफरेंस है, क्या करेंगे हजार का? आ? और यहां ये कितना आ रहा है, एक सौ पैंतालीस ही आ रहा है ना। एक सौ पैंतालीस से क्या करोगे, एक हजार प्लस करेंगे, एक सौ पैंतालीस को यहां माइनस करेंगे, क्या हो जाएगा, एक सौ पैंतालीस को माइनस करके एक हजार को जोड़ के घूम फिर के यही आएगा। तो ऐसे क्वेश्चन को जितना टफ आएगा ना क्वेश्चन, कोशिश करना सिर्फ देख के इसको आपके जो ऑप्शन है, आपके जो आंसर है उसके आसपास घसीट के ले जाओ उसको, और देखना तुम्हारा आंसर आएगा। हाँ, इसके लिए क्या जरूरी है, इसके लिए बहुत ढेर सारा प्रैक्टिस करने की जरूरी है। ऐसे क्वेश्चन पे बहुत सारे क्वेश्चंस लेके सिर्फ देख के बोलो कि इसका आंसर क्या इसके आसपास होगा। देखना धीरे धीरे जब समय गुजरेगा, एक दिन, दो दिन, पांच दिन, सात दिन, दस दिन, एक महीना, तुम देखना तुम एक लेवल तक पहुंच गया। ये बात तो मानते हो ना कि आज इतना तक लोग पहुंचे हैं, तुम लोग कहां पे थे, और आज ये मुझे लगता है बहुत बेहतर पोजीशन पे हो। क्या मैं गलत कह रहा हूं?
सही बोल रहा हूं ना एकदम? तो यानी आप वहां से लेके यहां पहुंच रहे हो, इसका मतलब अभी आपका बहुत डेवलप हो चुका है। यही चीज तो घर में आपको करना है, ठीक है। तो हमें इसे दोनों का कोई फंक्शन नहीं करना है, सीधा हमारा आंसर क्या होगा, दो लाख इकतीस हजार, खत्म। क्योंकि दो लाख इकतीस में और दो लाख पैंतीस में चार हजार का डिफरेंस है, और ऑप्शन में कितना का डिफरेंस है, पंद्रह हजार का। हो गया मेरा आंसर। ये बहुत टफ क्वेश्चन था, और टफ क्वेश्चन को ऐसे ही अप्रोच करना है, सीधा बात है। ये मेरा अप्रोच है, क्यों सॉल्व करेंगे? मेरा अप्रोच मतलब नो अप्रोच, देखो आंसर बोलो, ठीक है। तो मैं जो बोलना चाह रहा हूं, समझाना चाह रहा हूं, I hope आप लोगों को समझ में आया है, ठीक है। कैसे करेंगे इसको? ये जो रूट फिफ्टी है ये एक्चुअली कितना है, टू इंटू ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट कितना होता है, फाइव, है ना। तो four sixty nine into five root two, इसके लिए फाइव बाहर आ जाएगा, और डिवाइड किससे हो रहा है, फाइव से, तो ये फाइव और ये फाइव क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा, फोर सिक्सटी नाइन रूट टू का वैल्यू होता है वन पॉइंट फोर वन फोर, ठीक है, ये हुआ। अच्छा, मल्टीप्लाई किससे हो रहा है, ट्वेंटी वन से, प्लस कितना है, सेवन एटी थ्री, तो इधर तो खाली प्लस करना है, यानी हमारा जो मैटर है वो कहाँ है, वो यहां पे है। तो वन का मतलब क्या होता है, hundred percent, four sixty nine plus point forty, forty one, forty one percent कितना हो जाएगा, टेन परसेंट कितना होता है, फोर्टी सिक्स पॉइंट नाइन। अगर असुविधा हो रहा है तो फिफ्टी पकड़ लो, क्योंकि गैप बहुत ज्यादा है, पचास ले लो, पचास का फोर टाइम्स कितना हो जाएगा, दो सौ, कितना हो जाएगा ये सिक्स सिक्सटी नाइन, है ना। एक काम करो सेवेंटी पकड़ लो इसको, इंटू कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन से कर, मैं डबल कर दो इसको, कितना हो जाएगा तेरह सौ चालीस, चौदह सौ के आसपास, डबल कितना हो, छः, छः सौ का बारह सौ हो जाएगा, और सत्तर का एक सौ चालीस, तेरह सौ चालीस, और किससे गुना होगा वन से, हाँ कितना हो जाएगा छः सौ सत्तर, तो कितना हो जाएगा तेरह सौ चालीस और छः सौ सत्तर, अप्रोक्स कितना हो जाएगा चौदह हजार, यानी अप्रोक्स चौदह हजार प्लस सात सौ तिरासी कितना हो जाएगा चौदह हजार सात सौ तिरासी, आंसर कितना हो जाएगा हमारा चौदह हजार छः सौ।
469 को 1.414 से मल्टीप्लाई करना है, 1 से मल्टीप्लाई किए तो सेम आ गया 0.41 मतलब 40%, तो 10% कितना होता है 46.9। आप 50 पकड़ लो कि गैप हजारों में है, 50 का 4 गुना 200, दोनों को हमने ऐड किया अप्रोक्सीमेटली 670। इसको 21 से गुना करेंगे तो अप्रोक्सीमेटली कितना आएगा 14,000, 14,000 प्लस 73, 14,783 क्लोज किसके है 14,600 के, और किसी के क्लोज नहीं है। तो ऑप्शंस देख के अपना कैलकुलेशन डिसाइड करो कि APPROXIMATION और SIMPLIFICATION कितना करना है, दोनों साथ में चलेगा आपका। किसी को दिक्कत इसमें नहीं है? ये हो गया, आगे बढ़े। ये 25 का स्क्वायर 5 बाहर आएगा ना, तो 5 और 5 ये डिवाइड हो रहा है ना, कट गया ये, अंदर सिर्फ बचेगा रूट टू। रूट टू की वैल्यू जो होती है वो कितनी होती है 1.414, सर से मैंने बताया था, रूट टू का रूट थ्री का मैंने बता दिया था। तो 1.414 मतलब 1 का मतलब 100%, फोर फोर्टी मतलब 41%, तो 10% 46.9, तो 50 पकड़ लो, 4 गुना हो जाएगा 200, ऐड कर दिए 670 का 21 टाइम्स लगभग 14,000 इन प्लस ये। आपको एक्यूरेट नहीं निकालना है, आप ऑप्शन देख लो ना, कहाँ 9,000 कहाँ 14, यहाँ 4,000 का डिफरेंस, यहाँ पे, यहाँ पे कितना का डिफरेंस है 18, लेकिन ये आएगा नहीं ना क्योंकि 14,000 के आसपास आ रहा है ना, तो 18 19 और 22 तो सवाल ही नहीं है, 9 भी नहीं है, आसपास ही है, 14 का तो कोई है, कोई भी नहीं है, एक ही है। अगर 13,000 भी होता तो भी कितना बोलते 14,000, तब भी तुम्हारा आंसर आ जाता रहा। ठीक है, ये लास्ट सवाल है, 43489 minus 29.13 into 114.48 plus 224% of 42 is equal to question mark, और ऑप्शन है, देखो कैसे करेंगे इसको, ये देखो तो पहले ये वाला कुछ नहीं है यहाँ पे, 224% ऑफ 42, तो 200% कितना होगा 84, इसका डबल बचा 24%, मतलब 25% पकड़ लो, हाफ का हाफ है ना, तो इसका हाफ 21, 21 का हाफ 10.5, 10 पकड़ लो, कितना हो जाएगा 94। क्या करेंगे इसका अचार बनाएंगे, हजारों का डिफरेंस है, ठीक है रखे, ठीक है। मेन जानते हो उस पूरा कहानी यहां पे है, ये जो होगा इससे माइनस होगा। अब कैसे करेंगे, मैं मैं बता देता हूँ, आपको मन में करना है और ये मन में आपको लाना है अप्रोक्सीमेटली माइनस। इसे काम करते हैं थर्टी पकड़ लेते हैं, थर्टी माइनस वन, तो यानी इसका तीन गुना एक सौ चौदह का तीन गुना तीन सौ बयालीस और इसका जीरो आ गया, ठीक है। इससे क्या करेंगे, माइनस कर देंगे वन टाइम, वन टाइम मतलब एक सौ चौदह माइनस किए तो कितना हो गया, यही होगा। इसके बाद इतना भी तुम ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इतना लेके भी तुम खेला खत्म कर दो। लेकिन मान लो, मान ले कि बहुत ऑप्शन क्लोज है, हम ऐसा मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि ऑप्शन क्लोज है, अदरवाइज तुम इसी को माइनस कर दो ना, यहां से तीन हजार तीन सौ को माइनस करोगे तो लगभग चालीस हजार समथिंग नहीं आएगा, तो कौन सा आंसर होगा, दिख तो रहा है। लेकिन मैं कह रहा हूं कि मान लो क्लोज आ गया, देखो अभी कितना बचा है, पॉइंट फोर्टी एट मतलब फिफ्टी परसेंट, तो उनतीस पॉइंट तेरह मतलब तीस का फिफ्टी परसेंट कितना हो गया, पंद्रह। अब कितना बचा, पॉइंट थर्टीन, इसका पॉइंट थर्टीन टेन परसेंट मतलब कितना, लगभग इलेवन पॉइंट फोर यानी कि बारह, तो छः दो आठ पाँच तेरह, तीन थ्री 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 थ्री, ये क्या होगा, इससे माइनस हो जाएगा, तो ये कितना होगा, चालीस हजार एक सौ छप्पन और प्लस कितना नाइन्टी फोर, चालीस हजार दो सौ पचास, कितना होगा, चालीस हजार पांच सौ। लेकिन ये कहानी तो यहीं पे खत्म हो गया ना, यही जे थर्टी इंटू एक सौ चौदह तीन हजार चार सौ बीस और माइनस किए वन इंटू एक सौ चौदह यानी कि एक सौ चौदह, दोनों को कितना आया तैंतीस सौ छह। तैंतीस सौ छह को ही यहां से अगर माइनस कर दिए होते तो चालीस हजार समथिंग आ गया होता। ये तुम बोल सकते कि आंसर क्या होगा हमारा, चालीस हजार पांच सौ हमारा आंसर होगा। अब मेरी बात समझ में आ रही है कि हमें क्या एक्चुअली सही में क्या कैलकुलेशन करना भी है कि नहीं करना है। लेकिन अगर अगर तुम्हें कैलकुलेशन नहीं करना है, सिर्फ देख के बता देना है, ऑप्शन को देख के बता देना है कि हमारा एक्चुअली में आंसर अगर हमारा क्या होगा, इसके लिए जरूरी है कि ऐसे क्वेश्चंस को आप बहुत प्रैक्टिस करें और कोशिश करें कि जितने भी कैलकुलेशन है अप्रोक्सीमेटली दिमाग में निकाल के प्लस माइनस करें। आखिर क्वेश्चन में था क्या, गुना और प्लस माइनस कुछ था, एक जगह मल्टीप्लीकेशन बाकी सब प्लस माइनस था। अब अगर मल्टीप्लीकेशन भी अगर अब नहीं आएगा तो फिर क्वेश्चन कैसे बनेगा। एक सौ चौदह का तीन गुना नहीं आता है, अरे एक सौ का तीन गुना तीन सौ और चौदह का बयालीस, तीन सौ बयालीस और तीस का जीरो यहाँ पे आ गया। तीस से किए एक से माइनस कर दो, चौदह माइनस तैंतीस सौ, तैंतीस सौ छः, तैंतीस सौ से ये कट गया ना ये, तो जीरो नहीं आया, चालीस हजार समथिंग नहीं आएगा। यही में तुम्हारे दिमाग में आ जाएगा अच्छा आंसर जो भी आएगा चालीस हजार समथिंग आएगा। कौन सा आंसर होगा, चालीस हजार पांच सौ।
क्योंकि एक चालीस भी नहीं जाएगा, जाएगा नहीं जाएगा, तो क्यों सोचेंगे हम बाकी ऑप्शंस के बारे में, नहीं सोचना है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, इसको पेन में लगा के पेपर लगा के सॉल्व कर सकते हो लंबा चौड़ा, तो कोई फायदा नहीं है उससे। अभी करो, अभी लेकिन कॉपी में पूरा करो, पर एग्जाम में नहीं करना। एग्जाम में उतना ही करना जितने की हम लोगों को जरूरत होगी, उतना ही करना, उससे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं करना है। ठीक है, मेरी बात समझ में आई सबको? ठीक है, तो आज का सेट हम लोग का यहीं तक। कितना क्वेश्चन हुआ आज में हम लोग का? चौदह क्वेश्चन। तो ये अप्रोक्सीमेट, APPROXIMATION का हम लोग कौन सेट था? सेकेंड सेट। ठीक है, थैंक यू।